इंडिया में हर किसी को ऊपर जाने का शौक है, या तो वो नॉर्मल वे अपनाएगा या फिर हार्ड वे या फिर एक बेवकूफ़ी वाला। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं फ्लिपिंग ट्रिकिंग कम्युनिटी में कुछ ऐसे stunt's के बारे में जो कि आपको नहीं करना चाहिए और क्यों एक्सप्लेन करूँगा। तो hello guys, this is AASHISH. I know आप मुझे जानते होंगे, you can follow me on Instagram और यूट्यूब पे आप कर रहे हो already. So let's go. Flipping tricking community में एक टाइम था जब लोग हार्ड फ्लिप्स करते थे तो लोग अप्रिशिएट करते कि बहुत अच्छा लगा हमको। उसके बाद धीरे धीरे चीज़ें चेंज हुई समय के साथ, रिएक्शन वीडियोज़ लेकर आए, हम लोग भी खुद लेकर आए थे। सो हमने रिएक्शन वीडियोज़ प्रेजेंट करा, लोगों ने स्टंट स्टार्ट करे रिएक्शन करना, पब्लिक में फ्लिप्स होने लगी थी धीरे धीरे। देन हार्ड एंड रिएक्शन दोनों करते करते तालमेल ऊपर नीचे चलता रहा, नॉर्मल बात थी। बट इसी में लोग बहुत क्या करते थे, मिस यूज करते थे। एज रिएक्शन वीडियोस के बारे में बात करा जाए तो आप ऑलरेडी जानते हो, हम उस चीज़ के बारे में बात नहीं करेंगे, उस कैटेगरी के बारे में बात नहीं करेंगे। बट यहाँ पर मेरा सिंपल सा एक कैटेगरी के ऊपर सोचना है जो कि हाइटेड backflip करना, हाइटेड स्टंट करना। मैं जानता हूँ मेरे इस वीडियो से बहुत लोग अगेंस्ट होने वाले हैं, वो अपने आप को भले इंटरनेशनल प्रो मान ले कि हाँ हम तो करेंगे, हमको तो आता है, हम प्रोफेशनल हैं, हम ये हो। मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। आप हज़ार मंजिल के ऊपर से फ्लिप कर लो, मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। बट कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि मैं कहना चाहता हूँ एक सीनियर फ्लिपर होने के नाते। I know you can do better than me, but एक ऐसी सिचुएशन पे मैं अभी खड़ा हूँ जहाँ पर मैं देख सकता हूँ, भले आप मेरे से ऊपर हो। सो मैं कुछ चीज़ें और कुछ पॉइंट क्लियर करना चाहता हूँ। पहली बात, हाइटेड फ्लिप करना रॉन्ग क्यों है? रिसेंटली मैंने बहुत सारे वीडियोस में रिएक्ट कर चुका हूँ, आप मेरे फेल वाले सीरीज में, फेल वाले प्लेलिस्ट में आप चेकआउट कर सकते हो कि मैंने इतनी वीडियोस पर रिएक्ट करा है। कुछ फन वे में होती है, कुछ हार्ड वे में होती है। किसी को चोट नहीं लगती, लेकिन किसी को इतनी चोट लगती है कि वो हॉस्पिटल जा चुका होता है। रिसेंटली अभी एक केस आया था जिसके ऊपर एक बंदे ने ऊपर से हाइट से साइड फ्लिप मारी थी, देन गर्दन पे चोट लगी थी। मैं किसी फ्लिपर के खिलाफ नहीं हूँ, किसी डायरेक्टली पॉइंट नहीं कर रहा हूँ, कोई ये बंदा कोई वो बंदा नहीं, मैं होल कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ। और जब भी आप हाइट से फ्लिप करो तो आप अपने आप को प्रिपेयर करो। I know आप प्रिपेयर हो, आप प्रोफेशनल हो। अपन नहीं बोल सकते कब इंसान को कौन सी फ्लिप में कैसे लग जाए। मुझे पता भी नहीं चला, मैंने फ्लिप करी भी नहीं, फिर मुझे चोट लगी। फोर मंथ रेस्ट पर हूँ मैं, हो चुके। आप ऊपर से हाइट से फ्लिप करते हो, ज़्यादा हाइट नहीं, नॉर्मल हाइट अगर होती है तो मान लीजिए इतनी लगती नहीं है, बट लगने में आपको एक फीट की हाइट से भी लग सकती है उतनी ही। इंडिया में बहुत सारे ऐसे प्रो फ्लिपर्स हैं जो कि हाइट से फ्लिप्स करते हैं, बट उनके साथ साथ मैं उन बिगिनर्स को बताना चाहता हूं कि अगर आप हाइट से फ्लिप करते हो, बचते हो, ओके, लेकिन उनको देख के जो बिगिनर्स है, जो उनसे नीचे के लोग हैं फ्लिपर्स है, अगर वो फ्लिप्स करने जाते हैं तो क्या होता है।
बहुत वीडियोस में आप नोटिस करना कि अगर गलत लैंडिंग होती है, फेल होते हैं, लैंडिंग सही नहीं होने पर उनके पैरों में चोट लगती है। अभी भी आप ऊपर हाइट से backflip करके नीचे उतरोगे तो आपके लेग्स पर प्रेशर आएगा बहुत ज़ोर से। आपका लेग सही से नहीं आया, एंकल जो कि लेग सबसे पहले आता है एंकल अगर नहीं आया तो आपका लेग ट्विस्ट हो जाएगा, जिसकी मदद से आपका जो एंकल स्प्रेन है या फिर एंकल लिगामेंट है वो टूट जाता है। कितने ग्रेड पर टूटेगा वो उस प्रेशर के ऊपर डिपेंड करता है। मेरा भी एक बार जा चुका है, लेकिन मैं तो ग्राउंड पे था, ट्रैम्पोलिन पे था, लेकिन फोर्स वही चीज़ का था। बट एक साल में रेस्ट करा उस चीज़ के लिए, प्रॉपर हंड्रेड परसेंट हील होने के लिए, सर्जरी से बचाऊं। सेकंड, जब आप लैंड करते हो तो आपकी नीज पर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है। फ्लिपर्स बहुत हार्ड वर्क नहीं करते, वर्कआउट बिल्कुल नहीं करते। I know, झूठ नहीं बोलना, मैं जानता हूँ सबको। वर्कआउट बहुत रेयरली फ्लिपर्स करते हैं प्रॉपर तरीके से, जिनको करने की ज़रूरत होती है, और जिनको नहीं करना वो तो नहीं करता है। लेग्स को स्ट्रॉन्ग करिए, क्योंकि आपको किसी भी फ्लिप में कुछ भी करना हो, एट द एंड आपको लेग पे ही लैंड करना है। नीज स्ट्रांग होने चाहिए। अगर आपके नीज स्ट्रांग नहीं रहेंगे तो आपके लिगामेंट्स जा सकते हैं। नीज लिगामेंट जाने के बाद बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। फोर मंथ से रेस्ट पे हूँ, मैं बच चुका हूँ, मुझे एक्सपीरियंस है, इसलिए अपने आप को हील करके कम बैक कर लूँगा। लेकिन एज ए बिगनर जो होते हैं, अगर उनको चोट लगती है तो फिनिश, बैठ जाते, देन इस चीज़ से हट जाते, दूर कभी नहीं आते हैं। देन ज़्यादा प्रेशर आने पर आपका जो बैकबोन है उसमें चोट लगती है। सबसे इम्पोर्टेंट बात, जब भी आप अगर हाइट से कोई भी फ्लिप मारोगे, आप लैंड करोगे, आप लेग्स पे लैंड करने के बाद आपका बैक पे जो प्रेशर आता है ना, ये बहुत ज़्यादा होता है। चोट लगने के चांसेस सबसे ज़्यादा यहाँ होते हैं। अगर आपका जो नीचे का पार्ट है बैकबोन का, अगर यहाँ पर चोट लगती है तो दर्द बहुत ज़्यादा होगा। जितना ऊपर आपके चोट लगेगी दर्द बढ़ेगा। अगर कुछ माइनर सा भी हल्का सा ब्रेक होता, क्रैक होता, कुछ भी होता है, सो बहुत दिक्कत वाली बात होती है। और अगर वो प्रॉपर तरीके से ब्रेक होता है ना, कुछ बोल नहीं सकता उसके बारे में। मैं आपको डराना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि आप अगर हाइट से कर रहे हो तो सावधानी से करो और या फिर मत करो। आपके एक एक्सट्रीम हाइट के ऊपर से फ्लिप करने से आपको सिर्फ फॉलोअर्स और नंबर्स मिलेंगे, बट कोई गारंटी नहीं देगा कि अगर आपको वहाँ से चोट लग जाती है, गिर जाते हैं, तो उसमें फ्यूचर बनता है या नहीं बनता है। रियलिटी में नहीं बनेगा इसमें फ्यूचर अगर आपको चोट लग जाएगी तो। बहुत सारे ऐसे इंटरनेशनल फ्लिपर्स को भी देखा है जिन्होंने इस तरीके से हाइटेड फ्लिप्स करके बैकबोन तोड़वाई है एंड बैठे हुए हैं व्हील चेयर के ऊपर।
सर्च करो यूट्यूब पर, आपको हर चीज़ मिलेगी। अगर आपके बैकबोन में चोट लगती है तो कितना ज़्यादा प्रेशर करो यूट्यूब पर कि अगर आपके बैकबोन में चोट लगती है तो क्या होती प्रोसेस, क्या ट्रीटमेंट होता है, कितना समय लगता है, क्या है चीज़ें है, आपको पता चल जाएगा। आपको फ्रैक्चर होता है, ओके हैप्पी रहो कि हाँ हो गया, कोई बात नहीं। टूटता है, हैप्पी रहो, ओके कोई बात नहीं। लिगामेंट जाते हैं, प्लीज़ दूर हो जाओ उस चीज़ से। और हाँ वो एक टाइम बाद आप झेल लोगे, लेकिन अगर आपका बैकबोन जाता है सो प्लीज़ उससे तो आप जीवन भर नहीं बच पाओगे। बहुत ऐसी चीज़ें हैं, अलग अलग चीज़ों में भी मैंने चीज़ें देखी है कि किसी के बैकबोन में लगने पर लाइफ टाइम के लिए बैठ जाता है इंसान व्हील चेयर के ऊपर। सो मैं चाहता हूँ कि इतना एक्सट्रीम मत लेकर जाओ अपने आप को कुछ व्यूज़ कुछ फॉलोअर्स के लिए। आपका फ्यूचर हाइट से फ्लिप करना नहीं है। मैं देखा ना अभी रिसेंटली जो वीडियोज़ आई थी उसमें देखो किस तरीके से लगती है। अगर जस्ट इमेजिन यहाँ लगेगी, यहाँ लगेगी। मैं अपने फ्रेंड को खो चुका हूँ लगभग सिक्स मंथ पहले, उसके भी गर्दन में चोट लगी थी, टूटा, अंदर गया, ख़त्म, एक दिन में ख़त्म। उसी के जस्ट बाद एक और वीडियो मेरे पास सामने आई थी, तो मैंने वहाँ भी एक्सप्लेन करा था कि प्लीज़ ऐसी चीज़ें मत करो, हाइट से चीज़ें मत करो, अपन को नहीं पता अपनी कौन से फ्लिप में अपन गिर जाए। तो उनका जो फ्रैक्चर होता है ना, वो ठीक होने में, हील होने में बहुत ज़्यादा समय लगता है, बहुत रिस्की काम है, जिसकी वजह से आप प्रॉपर सीधा खड़े नहीं हो सकते हो, वॉक नहीं कर सकते हो। अगर आप यूट्यूब पर जाकर सर्च करोगे बैकबोन कितना इंपॉर्टेंट है तो आपको पता चल जाएगा, आपको उस चीज़ को बचाना है। और हाँ, जो फ्लिपर्स देखते हैं ना कि गिरने के बाद जो हेड के आसपास गिरते हैं, बैक के बाद, बैक के पास गिरते हैं, सो प्लीज़ आप थोड़ा सावधान तरीके से करिए। आप कर रहे हो, मैं कुछ बोल नहीं सकता कि आप करो मत करो, डायरेक्टली इनडायरेक्टली जो भी है, बट आपको देख के जो इन्फ्लुएंस हो रहे हैं बिगनर्स फ्लिपर्स कि आपके इतने व्यूज आ रहे हैं उस वीडियो पर, इतने मजे आ रहे हैं, इतने बंदे आगे बढ़ गए, फॉलोअर्स नंबर्स गेन हो गए हैं, सो वो लोग डायरेक्टली जाके कूदना स्टार्ट कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनको चोट लग रही है। आए दिन जब मैं स्क्रॉल करता हूँ, एक आध वीडियो मेरे पास ऐसा जोर आता है जिसकी प्रोफाइल में जाके मुझे लगता है कि हाँ ये ब-, ये बंदा बिगनर है, इसको ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। मैं कमेंट करता भी हूँ हर वीडियो पे कि भाई सावधानी से करो, प्लीज़ सेफ तरीके से करो। आपको चोट लगती है, आप घर पर बैठ जाते हो, सो जस्ट इमेजिन आप किसी काम नहीं आए, फ्लिप सीख के अर्न नहीं करा, फ्लिप सीख के फेमस नहीं हुए, फ्लिप सीख के आपने कुछ ऐसा काम नहीं करा जिससे फैमिली को प्राउड महसूस हुए, फ्लिप सीख के आप सिर्फ बैठे हो तुड़वा कर एंड पेरेंट्स का खर्चा बढ़वा कर। सो अपनी फ्लिप्स को सही तरीके से यूज़ करिए ताकि आप इन चीज़ों से बच जाओ। और हाँ, इस वीडियो का आप उन फ्लिपर्स के साथ शेयर कर सकते हो जो कि हाइटेड फ्लिप करते हैं या फिर ज़्यादा डेंजर फ्लिप करते हैं। नॉलेज नहीं है, कूद जाओ, चोट लग गई, घर बैठ जाओ, पेरेंट्स बोलेंगे क्या मतलब रहता है करने का। लास्ट ये बताना चाहता हूँ कि जितने भी इंडिया में फ्लिपर्स है, लाखों फ्लिपर्स है, आपने इतना सब कुछ सीखा, अब क्या?
क्या आगे, क्या प्लान, क्या आगे का कुछ है कि नहीं है, इसके ऊपर आप नीचे कमेंट करके बताइए कि अगर आप एक सीख जाते हो चीज़, इसके आगे क्या। क्योंकि मैं बोला मैं उस पोजीशन पे खड़ा हूँ कि जहाँ से मैं आप सबको देख सकता हूँ, ऑब्जर्व कर सकता हूँ कि मैं आगे भी समझ रहा हूँ, पीछे भी समझ रहा हूँ, सब कुछ रेडी, यहाँ पे खड़ा हूँ मैं। इसलिए हर चीज़ को सही तरीके से यूज़ करोगे आप सब कुछ कर सकते हो, अर्न कर सकते हो, लाइक I did, मैं कर रहा हूँ, इसके साथ भी एक बैकअप लेके भी चल रहा हूँ, एक नहीं, दो बैकअप लेके चल रहा हूँ, तीसरा और स्टार्ट कर रहा हूँ। तो ये है हमारा आज का वीडियो। उम्मीद है आपको समझ में आया हो कि मैंने क्या बोला, क्या बोलना चाहा। सो प्लीज़ इस वीडियो को आप शेयर कर दीजिए। और हाँ, व्यूज़ I know थोड़े से कम आ रहे हैं, 700 तक तो पहुँच गए, लास्ट से बेहतर, जो कि 400, 400, 200, 200 जा रहा था, बट ओके, मेरा दो यूट्यूब चैनल है, उन पे भी मैं काम कर रहा हूँ, आप मुझे वहाँ पे सपोर्ट कर सकते हो। Ashiq Wani and backflip king AASHISH. अगले वीडियो में, बाय बाय।